सब्जियों में यदि पसंद की बात की जाए तो दम आलू सभी के फेवरेट होते हैं। खाने में इतने ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, बनाने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, लेकिन आज हम आसान तरीके से बनाने वाले हैं दम आलू। ना तो घंटों की मेहनत, ना तो एक्स्ट्रा चीज़ें, सिंपल से अपने घर की चीज़ों का इस्तेमाल करके बनाएंगे दम आलू। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। आशा करती हूँ आज की ये recipe आपके लिए हेल्पफुल होगी और यदि recipe अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक भी करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और यदि आप लोग सपोर्ट करोगे, लाइक सब्सक्राइब करोगे, एक शेयर करोगे, छोटा सा कमेंट करोगे, बेल आइकन दबाओगे तो मेरा चैनल ग्रोथ करेगा। तो please please like my recipe, subscribe my YouTube channel. Thank you so much. चलिए बढ़ते हैं recipe की तरफ। दम आलू बनाने के लिए हमें सबसे छोटे साइज़ के आलू चाहिए होते हैं। बस ध्यान रखना है कि अंकुरित ना हो, यानी कि कभी कभार ऐसा होता है हम आलू ले आते हैं एक दो दिन में उनमें से अंकुर निकलने लगते हैं। आलू अंकुरित होने से ना उसमें पानी की मात्रा अंदर ज़्यादा भर जाती है, तो वो आलू हमें नहीं चाहिए। तो हमें चाहिए यहाँ पर इस तरीके के छोटे साइज़ के आलू। इसको हम धो लेंगे, प्रेशर कुकर में डालेंगे, एक सीटी लगाएंगे बस। चाहे तो थोड़ा सा आप नमक भी डाल दीजिएगा, पानी की मात्रा ज़्यादा नहीं रखनी है। हाई फ्लेम पे एक सीटी लगानी है। जैसे इसमें से एक सीटी आ जाएगी तुरंत ही हम इसकी गैस निकाल लेंगे हाई फ्लेम पे, और उसके बाद हम तुरंत इसका ढक्कन खोलेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर एक सीटी लगा ली, तुरंत इसकी गैस है निकाल ली है। अब हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि छोटे साइज़ के आलू होते हैं, आलू को हमने पूरा यहाँ पर गलाना नहीं है, यानी कि 80% ही कुक करना है। बस एक सीटी आप लगा लीजिएगा, उसके बाद तुरंत इसको गैस निकाल लीजिएगा। देखिए इसका छिलका निकल रहा है, यानी कि आलू पक चुका है। छोटे साइज़ के भी है, जल्दी पक जाता है। आलूओं को हम पानी से अलग करेंगे, इसकी कुकिंग प्रोसेस भी रुकेगी और छन्नी में निकाल लेते हैं। अब हम इसके एक एक करके इसके छिलके निकालेंगे। तो देखिए बड़ी आसानी से छिलके भी इसके हट रहे हैं। पूरे आलू के पहले हम इसके छिलके निकाल लेते हैं। तो दम आलू बनाने का ये सबसे आसान और सिंपल तरीका, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं, लेकिन दम आलू बनाने का नेचुरल तरीका जो होता है उसमें काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है। यदि मन भी कर रहा होगा तो उसमें काफ़ी सारा थकान लग जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस होता है। तो दम आलू बनाने का इससे सिंपल आसान तरीका और कोई नहीं। हमने इसके सारे छिलके हटा लिए हैं। अब हमें चाहिए इस तरीके का कोई भी फोर्क, और थोड़ी थोड़ी दूरी बाद क्या करेंगे हम इसे यहाँ पर करेंगे इसको ब्रेक। इसको करने से क्या होगा, जब हम इसको फ्राई करेंगे तब ये अंदर तक एक क्रिस्पी होंगे, और बाद में जब हम इसमें ग्रेवी बनाएंगे तो आलू हमारे फीके से नहीं होंगे। नहीं तो जब हम इनमें इस तरीके से फ्रोक नहीं करते हैं, यानी कि इसको फ्रिक नहीं करते हैं, तो अंदर तक इसके जो है ग्रेवी नहीं जा पाती है, जिससे कि आलू फीके से लगते हैं अंदर। तो ये प्रोसेस करना बहुत ही ज़रूरी है। तो हम इस तरीके से फोर्क की सहायता से इनको थोड़ी थोड़ी दूरी बाद प्रिक कर लेंगे। यहाँ पर टूथपिक होगा आपके पास, देखिए कितनी आसानी से यहाँ पर टूथपिक अंदर चला जा रहा है। तो तब तक हमारे जो आलू बनेंगे क्रिस्पी भी बनेंगे, प्लस इसमें बहुत ज़्यादा स्वाद आएगा, ग्रेवी अंदर तक जाएगी। तो सारे आलू को हमने इसी तरीके से यहाँ पर प्रिक करना है।
आलू हो गए रेडी। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर एक कढ़ाई लेते हैं। मैं यहाँ पर सरसों के तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ। सरसों के ही तेल में सबसे ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं जो हमारे दम आलू हैं। 4 बड़ी चम्मच के बराबर लेंगे हम सरसों का तेल और इसको हाई फ्लेम पे गर्म करेंगे और एक एक करके हम सारे आलू डालेंगे। ज़्यादा तेल की यहाँ पर हमें आवश्यकता नहीं पड़ेगी, इतना ज़्यादा कढ़ाई भर के आप तेल ना लें जितने हमारे आलू डूबने भी नहीं चाहिए। बस हल्के से हमने इनको फ्राई करना है ताकि इनमें अच्छा सा कलर आ जाए और हाई फ्लेम पे इनको कुक करना है यानी कि फ्राई करना है। बस एक एक करके आलू डालते जाए और हाई फ्लेम पे इनको यहाँ पर पकाते जाए। तो सुनहरे कलर आने तक हमने इनको फ्राई करना है। और नीचे से जैसे इसमें से अच्छा सा कलर आने लगेगा फिर हम इसको करछी की सहायता से इस तरीके से पलटते जाएंगे। बस गैस का फ्लेम हाई पे ही रखना है और बढ़िया से इसमें कलर आने देना है। इससे क्या होगा, आलू भी क्रिस्पी भी होंगे और इनमें बढ़िया ज़बरदस्त सा कलर भी आएगा। आलू ऑलरेडी हमारे यहाँ पर पक चुके हैं यानी कि कुक हो चुके हैं और इस तरीके से हाई फ्लेम पे इनको फ्राई करेंगे तो बढ़िया ज़बरदस्त कलर आता है। सरसों के तेल का ये इस्तेमाल करें आप जब भी यहाँ पर आप दम आलू बना रहे हो। तो देखिए आलू हमारे बहुत ही जल्दी यहाँ पर क्रिस्पी भी हो गई, इनको निकाल भी लेते। कलर देखिए आप इनका। चलिए आलू तो हमने फ्राई कर लिए हैं। जब भी हम इनको ग्रेवी में डालेंगे तो अंदर तक के ग्रेवी को सोक करेंगे। कढ़ाई में जो तेल बचा है ना, आधा हम निकाल लेंगे, आधे को थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। एकदम गर्मा गर्म में इनको यहाँ पर मसाले नहीं डालेंगे, नहीं तो जल जाएंगे। 2 सूखी लाल मिर्च डालेंगे, 2 हरी इलायची, कुछ खड़े मसाले यानी कि काली मिर्च, थोड़ी सी लौंग डालेंगे। इसका फ्लेवर बढ़िया आता है दम आलू में। बस ध्यान रखना है कि मसाले जले नहीं। एक तेज़पत्ता डालेंगे, बस हल्के यहाँ पर इनको हल्का सा फ्राई करेंगे। एक्स्ट्रा भूनने से दम आलू का जो है फ्लेवर यहाँ पर गड़बड़ा सकता है। बस अच्छे से भूनने के बाद हम डालेंगे इसमें 2 मीडियम साइज़ की प्याज, बारीक सी कट कर ली थी मैंने। इनको भी हम यहाँ पर मध्यम फ्लेम पे पकाएंगे, अच्छे से पकाएंगे, अच्छे से भूनेंगे प्याज को यहाँ पर। जब तक हमारा यहाँ पर प्याज भून रहा है तब तक हम दम आलू के लिए बना लेते हैं एक homemade ज़बरदस्त सा मसाला, जो कि दम आलू के यहाँ पर जान होती है। दम आलू में असली फ्लेवर आता है। तो यहाँ पर प्याज को हम भूनने के लिए रख देंगे जब तक हम अपना मसाला बनाकर तैयार कर लेते हैं। चलिए तो सुपर testy सुपर healthy dam aloo का मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए यहाँ पर सौंफ, जो सभी के घर में अवेलेबल रहता है, यानी कि खाने के बाद भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं और अचार वगैरह recipe कई सारी इसमें बनती हैं। तो ये बड़ी साइज़ की यानी कि मोटी साइज़ की, एक बारीक साइज़ की भी आती है, तो जो भी आपको अच्छा लगे वो ले सकते हो। 2 चम्मच हम लेंगे यहाँ पर धनिया यानी कि साबुत वाला धनिया, इसका इस्तेमाल करेंगे। साथ में एक हरी मिर्च का इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर। एक टुकड़ा लेंगे यहाँ पर अदरक का, इसको मैंने छील लिया था। और साथ ही मैं यहाँ पर ले रहे हैं लहसुन, एक पूरी गांठ मैंने लहसुन ली थी, इसको छील लिया था, साबुत ही लेंगे। इसको हम ग्राइंड करने वाले हैं। अब हमें चाहिए यहाँ पर छोटा वाला ग्राइंडिंग जार। तो सबसे पहले मिर्ची का तो हम डंठल जो है हटा लेंगे और जो अदरक है ना इसको हम छोटे छोटे टुकड़े कट कर लेंगे। अब डालते हैं ग्राइंडिंग जार में।
एक एक करके सारे मसाले डाल देंगे और खड़े मसाले भी डाल देंगे। बस बिना पानी को हमने यहाँ पर इसको ग्राइंड करना है, पानी की आवश्यकता नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने इसमें लहसुन डाली है। लहसुन का यहाँ पर नहीं तो ज़्यादा कच्चापन आ जाएगा, इसको पकने में बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। कहीं ना कहीं लहसुन का थोड़ा सा ठांस रह जाती है, तो यहाँ पर हमने पानी का इस्तेमाल नहीं करना। भले हमारे जो मसाले थोड़े से दरदरे कूटे, लेकिन जो हमने इसको सूखा ही ग्राइंड करना है। चाहे तो आप यहाँ पर खलबट्टे वगैरह में भी इसको कूट सकते हो। तो प्याज हमारा अच्छा सा यहाँ पर भुन गया है। अब हम डाल देते हैं जो मसाले हमने यहाँ पर ग्राइंड किए हैं। प्याज और खड़े मसालों के साथ डाल देते हैं अपना ये मसाला और इसको भी अच्छे से भुनने देते हैं जब तक किसी इसमें से तेल रिलीज़ ना होने लगे। बस तेल भी इसमें से रिलीज़ होने लग गया और इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है सारे खड़े मसालों की। अब डाल देते हैं इसमें टमाटर। एक बड़े साइज़ का मैंने टमाटर यहाँ पर इसको ग्राइंडिंग जार में, उसी ग्राइंडिंग जार में ग्राइंड कर लिया था। इसको मैंने बिना पानी का ही ग्राइंड करना है क्योंकि टमाटर में ढेर सारा यहाँ पर मॉइस्चर होता है, तो पानी का इस्तेमाल आप ना करें। अच्छे से हम इसको भी भून लेंगे यहाँ पर सारे मसालों के साथ, लेकिन थोड़ी देर हम इसमें अच्छे से कवर लगा लेंगे ताकि जो सारे मसाले इनका खुल के अच्छा सा फ्लेवर भी आ जाए, तेल भी रिलीज़ कर लें। ढक्कन लगाने के बाद थोड़ी देर हम 2-3 मिनट बाद इसका कवर खोलेंगे। देखिए तेल अलग हो गया, मसाले यहाँ पर सेपरेट हो गए। तो यहाँ पर भुनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो इसे यहाँ पर डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। ये लाल मिर्च पाउडर कश्मीरी लाल मिर्च है, तीखी कम होती है, कलर बढ़िया देते हैं। दम आलू में कलर जितना ज़बरदस्त चाहिए तो कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल करें, पानी का इस्तेमाल करें, मसाले कोई भी एक्स्ट्रा डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। पानी ऐड करेंगे और ग्रेवी को अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि हमें आलू पकाने के लिए यहाँ पर पानी की आवश्यकता लगेगी। तो हम थोड़ा सा इसको और कवर कर लेते हैं और पानी में एक उबाल आने देते हैं। अब खोल लेंगे इसका ढक्कन और ग्रेवी अच्छे से खोल दी है। अब हम इसमें डाल देते हैं आलू, लेकिन हम भी अभी आपने देखा होगा मैंने इसमें नमक ऐड नहीं किया है। अब क्या करेंगे, हम थोड़ा सा इसमें डालेंगे, चाहे तो क्रीम डाल दीजिएगा, चाहे तो यहाँ पर आप थोड़ा सा दही डाल दीजिएगा। तो मैं क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ 2 चम्मच के बराबर। मैंने यहाँ पर टमाटर का इस्तेमाल किया, थोड़ा सा हल्का सा खट्टापन देते हैं टमाटर, और थोड़ा सा यहाँ पर घर का जो नॉर्मली हमारी क्रीम होती है उसको यहाँ पर हम डालेंगे। इसे इसकी रिचनेस आएगी, यानी कि इसमें बहुत अच्छा सा शाइनिंग भी आएगी जो ग्रेवी है, और सब्जी का स्वाद भी बढ़ेगा। तो क्रीम डालने से चाहे तो दही डाल दीजिएगा, नेचुरल तरीके से यहाँ पर दही डाला जाता है, हल्का सा हल्का सा उसमें खट्टापन आता है। तो टमाटर का इस्तेमाल करें या फिर दही का इस्तेमाल करें, दोनों में से एक चीज़ का। और यदि आप दही डाल रहे हो तो टमाटर ना डालें, और यदि टमाटर डाल रहे हो तो थोड़ा सा क्रीम डालें। बस हम आलू डालने के बाद इसको ढक्कन लगा लेते हैं। आलू को अच्छे से हमने पकने दिया है 2 से 3 मिनट तक। आलू ने अच्छे से यहाँ पर ग्रेवी को भी अब्जॉर्ब कर लिया है। थोड़ा सा और पकने देंगे ताकि इसकी ग्रेवी थोड़ी सी कम हो जाए। यदि आप चावल के साथ इसको सर्व कर रहे हो, काफ़ी लोगों को यहाँ पर दम आलू ना चावल के साथ अच्छे लगते हैं खाने में, और यदि चावल के साथ आप इसको एंजॉय करना चाहते हो तो थोड़ा सा ग्रेवी इतना ही रखिएगा, तब अच्छी लगेगी।
और
नॉर्मली यहाँ पर आप चपाती के साथ, पराठे के साथ, पूरी के साथ नान के साथ एंजॉय करना चाहते हो तब आप यहाँ पर थोड़ी सी ग्रेवी कम कर सकते हो। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। मैंने अभी तक इसमें नमक ऐड नहीं किया था ताकि हम इसमें क्रीम डालें तो क्रीम नहीं तो फट जाती, इसका अच्छा सा रिच लुक भी नहीं आ पाता और इसमें अच्छा सा फ्लेवर भी नहीं आता, दिखने में भी अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा फटा फटा सा लगता है। तो नमक हम यहाँ पर बाद में ही ऐड करेंगे। यदि दही का इस्तेमाल कर रहे हैं तब भी और यदि क्रीम का इस्तेमाल कर रहे हैं तब भी, दोनों यहाँ पर तभी करना है जब दोनों चीज़ों का हम यहाँ पर ऐड करेंगे। तो दम आलू में बाद में ही नमक पड़ता है। चाहे तो आप यहाँ पर उबालते टाइम आलू में नमक की मात्रा थोड़ा सा डाल सकती हो और थोड़ी देर यहाँ पर आप नमक में भी इनको रख सकते हो। अब हम थोड़ा यहाँ पर नमक डालने के बाद अच्छे से मिलाने के बाद थोड़ा सा कवर कर लेंगे ताकि ये अच्छे से अंदर तक नमक को सो कर लें। अच्छे से दिख रहा होगा हमारे दम आलू जो हैं परफेक्ट बन के तैयार हो रखे हैं और इसमें ज़बरदस्त सा कलर भी आ रखा है। तो हमने काश्मीरी लाल मिर्च का यहाँ पर इस्तेमाल किया है। देखिए आलू हमारे अच्छे से पक गए हैं, बढ़िया से इसमें कलर आया है। ग्रेवी का तो कहने क्या लाजवाब, ऐसे देख के लग रहा है कि भूख बढ़ी जा रही है। दम आलू बन के रेडी हैं। ऊपर से हम डालेंगे इसमें कटा हुआ हरा धनिया और इसका फ्लेवर आ जाएगा, खाने में इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। नॉर्मली यहाँ पर अपने घर के मसालों के साथ आप भी बनाकर ज़रूर से एक बार इस तरीके से ट्राई करें। बस हमें चाहिए छोटे साइज़ के। आप जब भी देखिए इस तरीके से मार्केट में छोटे साइज़ के आलू लेकर आना है और एक बार दम आलू ज़रूर से ट्राई करना है और इसको खाने के बाद सब आपकी तारीफ़ करते रह जाएंगे। अब करते हैं हम इसकी लाजवाब से यहाँ पर प्लेटिंग। तो दम आलू बन के तो हो गए हैं तैयार। खाने में इतने ज़्यादा क्रिस्पी, स्वादिष्ट, चटपटे, तीखे, नॉर्मल अपने घर की चीज़ों के इस्तेमाल करके सिंपल और आसान, ना तो घंटों की मेहनत। दम आलू बनाने के लिए कच्चे आलू का इस्तेमाल करना होता है, उसको फ्राई करना होता है, लेकिन आज हमने सिंपल और आसान तरीके से सीखा है कि कैसे यहाँ पर मिनटों में हम तैयार कर सकते हैं। आशा करती हूँ आज की recipe आपके लिए हेल्पफुल होगी और यदि recipe अच्छी लगे ना तो प्लीज़ इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक ऐसी नेक्स्ट recipe के साथ। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much friend.